नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बायोलॉजी की क्लास में परिसंचरण तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। परिसंचरण तंत्र यानी circulatory system. पिछली क्लास में हमने अग्नाशय पैनक्रियाज के बारे में जानकारी की थी, तो आज हम परिसंचरण तंत्र के बारे में जानकारी करते हैं। तो दोस्तों, क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसने की थी? दोस्तों, रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे ने विलियम हार्वे ने 1628 में की थी। दोस्तों, रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे ने की थी। परिसंचरण तंत्र, इसके अंतर्गत चार निम्न भाग आते हैं। दोस्तों, परिसंचरण तंत्र में चार भाग चार भाग आते हैं। नंबर एक हृदय, दूसरा है धमनियाँ, तीसरा है सिराएं और चौथा रुधिर। दोस्तों, रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे ने की और इसके अंतर्गत निम्न चार भाग आते हैं, हृदय, धमनियाँ, सिराएं, रुधिर। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही कुछ अच्छे क्वेश्चन हैं, तो एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो आगे अब हृदय के बारे में हम लोग जानकारी करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हृदय जो है वो पेरिकार्डियम नामक झिल्ली में सुरक्षित रहता है। दोस्तों, मनुष्य का हृदय जो है वो पेरिकार्डियम नामक झिल्ली में सुरक्षित रहता है। हृदय का, मनुष्य के हृदय का भार 300 ग्राम होता है। दोस्तों, मनुष्य के हृदय का भार 300 ग्राम होता है और हृदय जो है दोस्तों वो मनुष्य के शरीर का सबसे व्यस्त अंग होता है। मनुष्य के हृदय का सबसे व्यस्त अंग हृदय होता है। मनुष्य का हृदय चार कोष्ठी होता है। दोस्तों, मनुष्य का हृदय चार कोष्ठी होता है। इसके, इसमें दो आलिंद, मनुष्य के हृदय में दो आलिंद और दो निलय पाए जाते हैं। अगले भाग में एक आल, एक दायां आलिंद और एक बायां आलिंद तथा हृदय के पिछले भाग में एक बायां निलय और एक दायां निलय पाया जाता है। अगले भाग में दो आलिंद पाए जाते हैं और पिछले भाग में निल, निलय पाए जाते हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों, दाएं आलिंद एवं दाएं निलय के बीच त्रिवलनी कपाट होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। दाएं आलिंद और दाएं निलय के बीच त्रिवलनी कपाट होता है और बाएं आलिंद और बाएं निलय के बीच द्विवलनी कपाट होता है। दोस्तों, एक बार इस क्वेश्चन को फिर से देख लेते हैं कि दाएं आलिंद और दाएं निलय के बीच एक त्रिवलनी कपाट होता है। दाएं आलिंद और दाएं निलय, यानी दायां आलिंद और दायां निलय के बीच एक त्रिवलिनी कपाट होता है और बाएँ आलिंद और बाएँ निलय के बीच द्विवलिनी कपाट होता है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हृदय से, शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी को सिरा कहते हैं। दोस्तों, शरीर से जो हृदय की ओर रक्त ले जाती हैं उन्हें रक्त वाहिनी, उस, उन रक्त वाहिनियों को सिरा कहा जाता है। दोस्तों, शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी को सिरा कहते हैं। सिरा में अशुद्ध रक्त होता है क्योंकि दोस्तों शरीर से हृदय की ओर ले जाती हैं तो इसमें अशुद्ध रक्त होता है क्योंकि हृदय में रक्त जाकर शुद्ध होता है और जो अशुद्ध रक्त होता है उसमें सी ओ टू युक्त रक्त होता है। दोस्तों, सिरा में अशुद्ध रक्त यानी C O two carbon dioxide युक्त रक्त होता है। इसका एक अपवाद है दोस्तों, इसका अपवाद है पल्मोनरी सिरा। दोस्तों, पल्मोनरी सिरा जो है इसका अपवाद है पल्मोनरी सिरा। अपवाद इसलिए है क्योंकि पल्मोनरी सिरा में शुद्ध रक्त बहता है और शुद्ध रक्त पल्मोनरी सिरा जो है वो फेफड़ों से रक्त को बाएँ आलिंद में पहुंचाती है, इसलिए ये केवल ऐसी एक सिरा है जो शुद्ध रक्त को ले जाती है। बाकी सिराएँ जो होती हैं वो अशुद्ध रक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त को शरीर से हृदय की ओर ले जाती हैं और पल्मोनरी सिरा फेफड़ों से आलिंद की ओर रक्त को ले जाती है, इसलिए पल्मोनरी सिरा में शुद्ध रक्त होता है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी को, दोस्तों हृदय शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी को सिरा कहते हैं और हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी को धमनी कहते हैं। दोस्तों, हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी को क्या कहते हैं? धमनी। और धमनी में शुद्ध रक्त, दोस्तों धमनियाँ जो हैं वो हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाती हैं तो इनमें शुद्ध रक्त यानी ऑक्सीजन युक्त रक्त होता है और इसका अपवाद है पल्मोनरी धमनी। दोस्तों, पल्मोनरी धमनी जैसे पल्मोनरी सिरा हृदय से शरीर की ओर रक्त, फेफड़ों से शरीर की ओर रक्त ले जाती है यानी आलिंद में रक्त को ले जाती है, और उसी तरीके से पल्मोनरी धमनी जो होती है वो दाहिने निलय से फेफड़ों में रक्त पहुंचाती है, इसलिए पल्मोनरी धमनी में अशुद्ध रक्त बहता है और पल्मोनरी सिरा में शुद्ध रक्त होता है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हृदय के दाहिने भाग में अशुद्ध रक्त यानी सी ओ टू युक्त रक्त व बाएँ भाग में ऑक्सीजन युक्त रहता है। दोस्तों, हृदय के दाहिने भाग में अशुद्ध रक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त रहता है हृदय के दाहिने भाग में, और बाएँ भाग में, हृदय के बाएँ भाग में शुद्ध रक्त यानी ऑक्सीजन युक्त रक्त रहता है। दोस्तों, हृदय के दाहिने भाग में अशुद्ध रक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रहता है और बाएं भाग में शुद्ध रक्त ऑक्सीजन युक्त रक्त रहता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाने वाली वाहिनी को कोरोनरी धमनी कहते हैं। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाने वाली वाहिनी को कोरोनरी धमनी कहते हैं। दोस्तों इस धमनी में अगर किसी भी प्रकार की कोई रुकावट आती है तो इसी धमनी की रुकावट में आने के कारण हृदयघात यानी हार्ट अटैक आता है। दोस्तों इस धमनी में किसी भी प्रकार की रुकावट नहीं आनी चाहिए। हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाने वाली, ये हृदय की मांसपेशियों में रक्त पहुंचाने वाली धमनी है, वाहिनी है, इसको कोरोनरी धमनी कहते हैं। दोस्तों इसको कोरोनरी धमनी कहते हैं। इसमें किसी भी प्रकार की रुकावट होने पर हृदयघात हो जाता है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों हृदय में संकुचन, हृदय में संकुचन और शिथिलन को सम्मिलित रूप से हृदय की धड़कन यानी हार्ट बीट कहते हैं। दोस्तों हृदय में संकुचन और शिथिलन को सम्मिलित रूप से हृदय की धड़कन कहते हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों सामान्य सामान्य अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन है दोस्तों। सामान्य अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। बहुत ध्यान से दोस्तों पढ़ना। सामान्य अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार बार धड़कता है और भ्रूण अवस्था में ये 150 बार। दोस्तों सामान्य अवस्था में एक मिनट में बहत्तर बार बार धड़कता है और भ्रूण अवस्था में 150 बार धड़कता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों एक धड़कन में सत्तर एम एल, दोस्तों एक धड़कन में यानी एक बार जो संकुचन और शिथिलन होता है उसके एक बार में सत्तर एम एल रक्त पंप होता है। सत्तर एम एल रक्त पंप होता है एक बार में। सामान्य मनुष्य में दोस्तों रक्तदाब, ये बहुत ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि सामान्य मनुष्य का रक्तदाब क्या होता है, तो इसका आंसर होता है एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम एच जी होता है। इसका सामान्य मनुष्य का रक्तदाब एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम एच जी होता है। दोस्तों यहाँ पर एक सौ बीस, एक सौ बीस सिस्टोलिक होता है और अस्सी डायस्टोलिक होता है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। रक्त मापने वाले यंत्र का क्या नाम है दोस्तों? रक्त मापने वाले यंत्र को स्फेग्मोमैनोमीटर कहते हैं। स्फेग्मोमैनोमीटर कहते हैं दोस्तों। रक्त मापने वाले यंत्र को स्फेग्मोमैनोमीटर कहते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। थायरॉक्सिन एवं एड्रीनेलिन स्वतंत्र रूप से हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाले हार्मोन होते हैं। दोस्तों हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाले हार्मोन कौन-कौन से होते हैं? थायरॉक्सिन एवं एड्रेनालिन। दोस्तों थायरॉक्सिन और एड्रीनेलिन हृदय की धड़कन को नियंत्रित करते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, अम्लीयता हृदय की गति को बढ़ाती है। दोस्तों अम्लीयता हृदय की गति को बढ़ाती है और क्षारीयता हृदय की गति को कम करती है। दोस्तों अम्लीयता हृदय की गति को बढ़ाती है और क्षारीयता हृदय की गति को कम करती है। तो दोस्तों ये क्लास परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इम्पॉर्टेंट रहने वाली है। ग्रुप डी एग्ज़ाम सिटी और डेट आ गई है, आप लोगों ने देखे होंगे, तो इस क्लास को भी ज़रूर एक बार देखें, जो आपके सिलेक्शन लेने में मदद करेगी। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली क्लास में।